ओम श्यान्ती तीन सितंबर दो हजार चोबिस के इश्वरिय महवाक्य पहले सुनते हैं मुरली के मुख्य पोइंट्स बाबा ने कहा तुम दूर देश के रहने वाले रूहानी पैसेंजर हो भले तुम यहां बैठे हो प्रन्तु बुद्धी अब घर और राजधानी में हैं तुम्हारे दिल में हैं कि अब हमको पुरुशार्थ कर नर से नारैन बनना है इस शरीर दवारा ही तुम आत्माओं को बाब से लोटरी मिलती है इसलिए इससे कभी तंग नहीं होना यह बहुत वैलियोबल शरीर है फिर बाबा ने कहा अभी तुम किचड़ा छोड मोती चुगते हो बाब आते ही है बगुलों के बीच और बगुले से तुमको हंस बना देते हैं पदमापदम भाग्येशाली त क्योंकि तुम्हारे पैर में अभी पदम का छापा लगता है रिस्त व्यभार में रहते अगर तुम कमल फूल समान पवित्र रहो तो विजे माला में भी पिरो सकते हो लास्ट में बाबा ने कहा जो बहुत याद करते हैं और आप समान बनाते रहते हैं वह उंच पद पाते हैं अब तुम्हें जंगली काटों को फूल बनाने की सेवा करनी हैं जो दूसरों को काटा लगाते हैं जरूर उनको भी काटा तो लगता है यहां हर बात का रिस्पोंड मिलता है फिर सत्युग है फूलों का बगीचा वहाँ दुख की कोई बात नहीं और अब सुनते हैं मह हवाक्यों को विस्तार से मुडली का सार मीठे बच्चे तुम्हें किसी भी पतित देहधारियों से प्यार नहीं रखना है क्योंकि तुम पावन दुनिया में जा रही हो एक बाप से प्यार करना है प्रश्न तुम बच्चों को किस चीज से तंग नहीं होना है और क्यों उत तुम्हें अपने इस पुराने शरीर से जरा भी तंग नहीं होना है, क्योंकि यह शरीर बहुत बहुत वेलियबल है, आत्मा इस शरीर में बैठ बाप को याद करके बहुत बड़ी लोटरी ले रही है, बाप की याद में रहेंगे तो खुशी की खुराक मिलती रहेगी, ओम मीठे मीठे रुहानी बच्चे, अब दूर देश के रहने वाले, फिर दूर देश के पैसेंजर्स हो, हम आत्माई हैं और अभी बहुत दूर देश जाने का पुरुशार्थ कर रहे हैं, यह सिर्फ तुम बच्चे ही जानते हो, कि हम आत्माई दूर देश की रहने वाली है और दूर देश में रहने वले बाप को भी बुलाते हैं कि आकर हमको भी वहाँ दूर देश में ले जाओ अब दूर देश का रहने वला बाप तुम बच्चों को वहाँ ले जाते हैं तुम रुहानी पैसेंजर्स हो, क्योंकि इस शरीर के साथ हो ना, रुहु ही ट्रेवलिंग करेगी, शरीर तो यहां ही छोड़ देगी, बाकी रुहु ही ट्रेवलिंग यात्रा करेगी, रुहु कहां जाएगी? अपने रुहानी दुनिया में, यह है जिस्मानी दुनिया, वह है रुहानी दुनिया, बच्चों को बाप ने समझाया है, अब घर वापिस जाना है, जहां से पार्ट बजाने यहां आए है, यह बहुत बड़ा मांडवा, अथवा स्टेज है, स्टेज पर एक्ट करके सब को वापिस जाना है नाटक जब पूरा होगा तब तो जाएंगे न अभी तुम यहां बैठे हो तुम्हारा बुद्धी योग घर और राजधानी में है यह तो पक्का पक्का याद कर लो क्योंकि यह तो गायन है अन्त मती सोगती अभी यहां तुम पढ़ रहे हो जानते ह भगवान शिव बाबा हमको पढ़ाते हैं भगवान तो सिवाए इस पुरुशोत्तम संगम युग के कभी पढ़ाएंगे नहीं सारे पांच हजार वर्ष में निराकार भगवान बाप एक ही बार आकर पढ़ाते हैं यह तो तुमको पक्का निश्य है पढ़ाई भी कितनी स सहज है अब घर जाना है उस घर से तो सारी दुनिया का प्यार है मुक्तिधाम में जाना तो सब चाहते हैं परन्तु उसका भी अर्थ नहीं समझ से हैं मनुष्यों की बुद्धी इस समय कैसी है और तुम्हारी बुद्धी अभी कैसी बनी है कितना फर्क है तुम्हारी है स् बुद्धी नंबरवार पुरुशार्थ अनुसार। सारे विश्व के आदी मध्यांत का नौलज तुमको अच्छी तरह है। तुम्हारे दिल में यह हैं कि हमको अब पुरुशार्थ कर नर्से नारायन जरूर बनना है। यहां से तो पहले अपने घर में जाएंगे ना, तो खुशी से जाना है। जैसे सत्युग में देवताईं खुशी से एक शरीर छोड़ दूसरा लेते हैं, वैसे इस पुराने शरीर को भी खुशी से छोड़ना है। इनसे तंग नहीं होना है, क्योंकि यह बहुत वैलियोबल शरीर है। इस शरीर दवारा ही आत्म को बाप से लोटरी मिलती है। हम जब तक पवित्र नहीं बने हैं, तो घर जा नहीं सकेंगे, बाप को याद करते रहेंगे। तब ही उस योग बल से पापूं का बोजह उत्रेगा, नहीं तो बहुत सजा खाने पड़ेगी। पवित्र तो जरूर बनना है। लोकिक संबंद भी बच्चे कोई गंदा पतित काम करते हैं, तो बाप गुसे में आकर लाठी से भी मार देते हैं। क्योंकि बेकाइदे पतित बनते हैं, किसके साथ भी बेकाइदे प्यार रखते हैं, तो भी माबाप को अच्छा नहीं लगता है। यह बेहद का बाप फिर कहते हैं, तुम बच्चों को यहां तो रहना नहीं है, अब तुमको जाना है नई दुनिया में, वहां विकारी पतित कोई होता नहीं, एक ही पतित पावन बाप आकर ऐसा पावन तुमको बनाते हैं। बाप खुद कहते हैं, हमारा जन्म दिव्य और अलोकिक है, और कोई भी आत्मा मेरे समान शरीर में प्रवेश नहीं कर सकती। भल धर्म सापक जो आते हैं, उनकी आत्मा भी प्रवेश करती हैं, प्रंतु वह बात ही अलग है। हम तो आते ही हैं सबको वापिस ले जाने के लिए। वह तो उपर से उतरते हैं, नीचे अपना पार्ट बजाने, हम तो सबको ले जाते हैं। फिर बतलाते हैं कि तुम कैसे पहले पहले नई दुनिया में उत्रेंगे। उस नई दुनिया सत्युग में बगुला कोई भी होता नहीं। बाप तु आते ही हैं बगुलों के बीच। फिर तुमको हंस बनाते हैं। तुम अब हंस बने हो मोती ही चुगते हो। सत्युग में तुमको यह रत्न नहीं मिलेंगे। यहां तुम यह ग्यान रत्न चुग कर हंस बनते हो। बगुले से तुम हंस कैसे बनते हो यह बाप बैट समझाते हैं। अभी तुमको हंस बनाते हैं। देवताओं को हंस असुरो को बगुला कहेंगे। अभी तुम किचडा चुडाए मोती चुगाते हो। तुमको ही पदमा पद्म भाग्यशाली कहते हैं। तुम्हारे पैर में छापा लगता है पदमों का। शिव बाबा को तो पाउं है नहीं जो पदम हो सके। वेह तो तुमको पदमा पदम भाग्ये शाली बनाते हैं। बाब कहते हैं मैं तुमको विश्व का मालिक बनाने आया हूं। यह सब बातें अच्छी रिती समझने की हैं। मनुष्य यह तो समझ से हैं ना स्वर्ग था, प्रन्तु कब था, फिर कैसे होगा वेह पता नहीं है। तुम बच्चे अभी रोश्नी में आये हो, वेह सब हैं अ वर्ष की बात हैं। बाप बैठकर समझाते हैं, जैसे तुम आते हो पार्ट बजाने, वैसे मैं भी आता हूं। तुम निमंत्रन देकर बुलाते हो, हे बाबा, हम पतितों को आकर पावन बनाओ। और किसको भी ऐसे कभी नहीं कहेंगे, अपने धर्म स्थापक को भी ऐसे नहीं कहेंगे कि आकर सबको पावन बनाओ। क्राइस्ट अत्वा बुद्ध को थोड़े ही पतित पावन कहेंगे। गुरु वै है जो सदगती करे। वै तो आते हैं, उनके पिछाडी सबको नेचे उतरना है। यहां से वापिस जाने का राश्वा बतलाने वाला, सर्व का सदगती करने वाला अकाल मूर्त एक ही बाप है। वास्तों में सत्गुरु अक्षर ही राइट है। तुम सबसे राइट अक्षर फिर भी सिख लोग बोलते हैं। बड़ी बड़ी आवाज से कहते हैं सत्गुरु अकाल। बड़ी जोर से धुन लगाते हैं। सत्गुरु अकाल मूर्थ कहते हैं, मूर्थ ही नहीं हो, तो वे फिर सत्गुरु कैसे बनेंगे, सद्गती कैसे देंगे, वे सत्गुरु स्वियम ही आकर अपना परीचे देते हैं, मैं तुम्हारे मिसल जनम नहीं लेता हूं, और तो सब शरीरधारी बैट सुनाते हैं, तुमको अशरीरी रुहानी बाप बैट समझाते हैं, रात दिन का फर्क है, इस समय मनुष्य जो कुछ करते हैं, वे रोंग ही करते हैं, क्योंकि रावन की मतपर है न, हर एक में पाँच विकार हैं, अभी रावन राज्ये हैं, यह बातें डिटेल में बाप बैट समझाते हैं नहीं तो सारी दुनिया के चक्र का मालूम कैसे पड़े यह चक्र कैसे फिरता है मालूम पड़ना चाहिए न यह भी तुम नहीं कहते हो कि बाबा समझाओ आप ही बाप समझाते रहते हैं तुमको एक भी प्रश्न पूछने का नही बगवान तो बाप है बापका काम है सब कुछ आपे ही सुनाना आपे ही सब कुछ करना बच्चों को स्कूल में बाप आपे ही विठाते हैं नौकरी पर लगाते हैं फिर उनको कहते हैं, साथ वर्ष बाद ये सब छोड भगवान का भजन करना, वेद शास्त्र आदी पढ़ना, पूजा करना, तुम आधा कल्प पुजारी बने, फिर आधा कल्प के लिए पूज्य बनते हो, पवित्र कैसे बनो, उसके लिए कितना सहज समझाया जाता है, फिर पवित्थ सब भक्ति कर रहे हैं, तुम ज्यान ले रहे हो, वेह रात में हैं, तुम दिन में जाते हो, अर्थात स्वर्ग में, गीता में लिखा हुआ है, मन मनाभव, ये अक्षर तो मशुहूर है, गीता पढ़ने वाले समझ सकते हैं, बहुत सहज लिखा हुआ हैं, सारी यो गीता पढ़ते आये हैं, कुछ भी नहीं समझ से, अब वही गीता का भगवान बैठ सिखलाते हैं, तो पतित से पावन बन जाते हैं, अभी हम भगवान से गीता सुनते हैं, फिर औरों को सुनाते हैं, पावन बनते हैं, बाप के महवाक्य है न, यह है वही सहज राज मनुष्य कितने अंदश्रधा में डूबे हुए हैं, तुम्हारी तो बात ही नहीं सुनते हैं, ड्रामा नुसार उन्हों की भी जब तकदीर खुले, तब ही आ सकें, तुम्हारे पास, तुम्हारे जैसी तकदीर और कोई धर्म वालों की नहीं होती, बाप ने समझाया है, यह तुम्हारा देवी देवता धर्म बहुत सुख देने वाला है, तुम भी समझ से हो, बाप ठीक कहते हैं, शास्रों में तो वहां भी कंसरावनादी बैठ दिखाए हैं, वहां के सुख का तो कोई को पता ही नहीं है, भल देवताओं को पूझते हैं, प्रंतु बुद्ध कुछ नहीं बैठ था, अब बाप कहते हैं, बच्चे मुझे याद करते हो, ऐसे कभी सुना कि बाप बच्चे को कहे कि तुम मुझे याद करो, लौकिक बाप कभी ऐसे याद कराने का पुरुशार्ट कराते हैं क्या? यह बेहद का बाप बैठ समझाते हैं, तुम सारे अभी किसको भी पता नहीं पड़ेगा कि यह नई आत्मा है या पुरानी आत्मा है नई आत्मा का नामाचार जरूर होता है अभी भी देखो कोई कोई का कितना नामाचार होता है मनुष्य ढेर आ जाते हैं तो वेह प्रभाव पड़ता है वेह भी नई आत्मा आती है तो पुरानों पर प्रभाव होता है ताल टालिया निकलती जाती है तो उनकी महिमा होती है किसको पता नहीं रहता है कि इनका नामचार क्यों है नई आत्मा होने से उनमें कशिश होती है अभी तो देखो कितने धेर जूटे भगवान बन गए है इसलिए गायन है सच्च की बेड़ी हिलती डूलती है लेकिन डूबती नहीं है तुफान बहुत आते हैं क्योंकि भगव तुफान की वईया है ना बच्चे भी हिलते हैं नाव को तुफान बहुत लगते हैं और सत्संगों में तो धेर जाते हैं परन्तु वहां कभी तुफान आदी की बात नहीं आती यहां अबलाओं पर कितने अत्याचार होते हैं परन्तु फिर भी सापना तो हो नहीं है रिस्पोंड तो हर बात का मिलता है वहाँ दुख की चीची बातें कोई होती नहीं इसलिए उनको कहा ही जाता है स्वर्ग मनुष्य स्वर्ग और नर्क कहते हैं प्रंतु समझ से नहीं है कहते हैं फलाना स्वर्ग गया यह कहना भी वास्तों में रौंग है निराकारी दुनिया को कोई हैविन नहीं कहा जाता है वहे हैं मुक्तिधाम यह फिर कहते हैं स्वर्ग में गया अभी तुम जानते हो यह मुक्तिधाम आत्माओं का घर है जैसे यहां घर होते हैं भक्ति मार्ग में जो बहुत धनवान होते हैं तो कितने उचे मंदिर बनाते हैं, शिव का मंदिर देखो, कैसे बनाया हुआ है, लक्ष मिनारेन का भी मंदिर बनाते हैं, तो सच्चे जेवर आदी कितने होते हैं, बहुत धन रहता है, अभी तो जूट हो गया है, तुम भी आगे कितने सच्चे जेवर पहनते थे, अभी त के डर से सच्चा चिपाए जूट पहनते रहते हैं वहां तो है सच ही सच जूटा कुछ भी होता नहीं यहां सच्चा होते भी चिपा कर रख देते हैं दिन प्रति दिन सोना महंगा होता रहता है वहां तो है ही स्वर्ग तुमको सब कुछ नया मिलेगा नई दुनिया में सब क कुछ नया, अकी चार, अथा धन था, अभी तो देखो हर एक चीज कितनी महंगी हो गई है, अभी तुम बच्चों को मूल वतन से लेकर सब राज समझाया है, मूल वतन का राज बाप विगर कौन समझाएंगे, तुमको भी फिर टीचर बनना है, ग्रस व्यभार में भी भले रहो, कमल फूल समान पवित्र रहो, औरों को भी आप समान बनाएंगे, तो बहुत उंच पद पा सकते हैं, यहां रहने वालों से भी वहें उंच पद पा सकते हैं, नमबर वार तो हैं ही, बाहर में रहते हुए भी विजय माला में पिरो सकते हैं, हफते का कोर्स ले, फिर भले विलायत में जावें, वह कहां भी जावें, सारी दुनिया को भी मैसेज मिलना हैं, बाप आए हैं, सिर्फ कहते हैं मामे कम याद करो, वह बाप ही लिबरेटर हैं, गाइड हैं, वहां तुम जाएंगे, तो अखबार में भी बहुत नाम हो जाएगा, दूसरों को भी य आत्मा और शरीर दो चीज हैं, आत्मा में ही मन बुद्धी हैं, शरीर तो जड़ हैं, पार्टधारी आत्मा बनती हैं, खूबी वाली चीज आत्मा हैं, तो अब बाप को याद करना हैं, यहां रहने वाले इतना याद नहीं करते हैं, जितना बाहर वाले करते हैं, जो उच्छ पद पाते हैं। तुम समझ से हो पहले हम भी काटे थे। अब बाप ने ओर्डिनेंस निकाला हैं का महाशत्रू हैं। इन पर जीत पाने से तुम जगत जीत बन जाएंगे। प्रन्तु लिखत से कोई समझ से थोड़े ही हैं। अभी बाप ने समझाया है। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्से। धार्णा के लिए मुख्ये सार। पहली पोइंट सदा ज्यान रत्न चुगने वाला हंस बनना है। मोती ही चुगने हैं, किचडा छोड़ देना है। हर कदम से पदमों की कमाई जमा कर पदमा पदम भाग्यशाली बनना है। उच पद पाने के लिए टीचर बनकर बहुतों की सेवा करनी है। कमल फूल समान पवित्र रहें, आप समान बनाना है, कांटों को फूल बनाना वर्दान, तेरे मेरे की हलचल को समाप्त कर, रहम की भावना इमर्ज करने वले मर्सिफुल भव। तेरे मेरे की हलचल को समाप्त कर, रहम की भावना इमर्ज करने वले मर्सिफुल भव। समय परती समय कितनी आत्माई दुख के लहर में आती हैं। प्रकृती की थोड़ी भी हलचल होती हैं, आपदाएं आती हैं, तो अनेक आत्माई तड़फती हैं। मर्सि रहम मांगती हैं, तो ऐसी आत्माई की पुकार सुन, रहम की भावना इमर्ज करो। पूज्ये स्वरूप मर्सिफुल का गुण धारन करो। स्वियम को संपन्न बना लो, तो यह दुख की दुनिया संपन्न हो जाए। अभी परिवर्तन के शुब भावना की लहर तिवर गती से फैलाओ, तो तेरे मेरे की हलचल स्माप्त हो जाएगी। स्लोगन व्यर्थ संकल्पों की हतोडी से समस्या के पत्थर को तोड़ने के बजाए, हाई जम्प दे समस्या रूपी पहाड को पार करने वाले बनो। व्यर्थ संकल्पों की हतोडी से समस्या के पत्थर को तोड़ने के बजाए, हाई जम्प दे समस्या रूपी पहाड को पार करने वाले बनो। ओम शांती, आज के ज्यानमोती में हम जानेंगे सितारों के आधार पर जनमपत्री और भविश्य कैसे बनता है। सुनने के लिए उपर दिये गए बोक्स पर क्लिक करें। स्थनने के लिए करें।